जय गुरुदेव। आज दिनांक 25 नवंबर सन 2022 है। महर्षि वेद विज्ञान विश्वविद्यापीठ ज्योतिष विभाग द्वारा दैनिक वैदिक पंचांग प्रस्तुत करते हैं। महर्षि संवत्सर 105 चल रहा है। विक्रम संवत दो के अंतर्गत दक्षिण अयन है, हेमंत ऋतु है, मार्गशीर्ष मास है, शुक्ल पक्ष है। आज द्वितीय तिथि एक बजकर तीन मिनट रात्रि पर्यंत रहेगी, तत्पश्चात तृतीया तिथि का प्रारंभ होगा। दिन शुक्रवार है, ज्येष्ठा नक्षत्र है, आठ बजकर सात मिनट रात्रि पर्यंत, तत्पश्चात मूल नक्षत्र प्रारंभ होगा। आज सुकर्मा योग है, ग्यारह बजकर उनतालीस मिनट दिन पर्यंत, तत्पश्चात धृति योग प्रारंभ होगा। आज बालव करण है, दो बजकर तीन मिनट दोपहर पर्यंत, तत्पश्चात कौलव करण शुरू होगा। सूर्योदय का समय है छः बजकर इकतालीस मिनट प्रातः, सूर्यास्त का समय है पाँच बजकर उन्नीस मिनट सायं। राहु काल का समय है दस बजकर तीस मिनट से प्रारंभ होगा और दोपहर में बारह बजे तक राहु काल रहेगा। इसी क्रम में द्वादश राशियों का फल। सर्वप्रथम मेष राशि। मेष राशि का स्वामी मंगल गोचर में अनुकूल है, लेकिन ये आज ही मंगल वक्री चल रहे हैं, ये तीन बजे के लगभग वृष राशि में प्रवेश भी करेंगे। ऐसी स्थिति में कुछ आपको पारिवारिक उलझनों का सामना भी करना पड़ेगा और परिवार में कुछ कलह विवाद की स्थिति भी उत्पन्न होगी। लेकिन चंद्रमा भी आज सायं गोचर में अनुकूल होने के कारण आपको कुछ आध्यात्मिक ध्यान साधना पूजा पाठ की दृष्टि से समय अनुकूल रहेगा। वृषभ राशि। वृषभ राशि का स्वामी शुक्र गोचर में अनुकूल है, चंद्रमा प्रातःकाल ठीक रहेगा। वृषभ राशि वाले व्यक्तियों के लिए दिन मंगलमय रहेगा, स्वास्थ्य में अनुकूलता होगी, कार्य क्षेत्र में विकास होगा। कुछ नवीन मित्रों से आपकी मित्रता बन, बन सकती है, उनका सहयोग से अपने कार्य क्षेत्र में आप लाभ प्राप्त कर सकते हैं। मिथुन राशि। मिथुन राशि का स्वामी बुध गोचर में अनुकूल है, चंद्रमा मिथुन राशि वाले व्यक्तियों के लिए अनुकूल सायं को नहीं रहेंगे। ऐसी स्थिति में आपको पूर्वार्ध के आज समय अनुकूल होगा, लेकिन उत्तरार्ध में स्वास्थ्य में कुछ परेशानियों का सामना आपको करना पड़ सकता है। इसलिए अपने स्वास्थ्य पर ध्यान रखें, जल्दबाजी के कारण से बचें, व्यर्थ की यात्रा से आपको बचना चाहिए, यही उत्तम होगा।
कर्क राशि, कर्क राशि का स्वामी चंद्रमा है। चंद्रमा गोचर से अनुकूल स्थिति है। आपके लिए जो सोचे हुए कार्य हैं उसमें सफलता मिलेगी, आर्थिक लाभ होगा। शासकीय पक्ष के कोई कार्य रुके हैं तो वह संपन्न होंगे। बहुत दिन से आपके जो कार्य रुके थे वह भी आपके पूर्ण होने के संकेत मिल रहे हैं। स्वजनों का सहयोग आपको बराबर प्राप्त होता रहेगा। आपको माँ लक्ष्मी की आराधना सबसे उत्तम रहेगी। सिंह राशि, सिंह राशि का स्वामी सूर्य गोचर से अनुकूल नहीं है। ऐसी स्थिति में आपके लिए अपने स्वास्थ्य पर, अपने परिवार की देखभाल, माता-पिता के स्वास्थ्य पर ध्यान देने की है। किसी न किसी परिवार के व्यक्ति के स्वास्थ्य को लेकर के कुछ चिंताएं रहेंगी। आर्थिक धन का अधिक व्यय होगा, लाभ कम प्राप्त होगा। kannya राशि, kannya राशि का स्वामी बुध है और बुध की इस समय गोचर स्थिति अनुकूल है। ऐसी स्थिति में जो व्यापार कर रहे हैं, जो कार्य कर रहे हैं, उससे निश्चित लाभ होगा। और इस समय आपके लिए भगवान विष्णु लक्ष्मी की आराधना करने से आपके मन में प्रसन्नता, आत्मबल की वृद्धि होगी। गुरुजनों का आशीर्वाद लेकर कार्य करें, आपके कार्य पूर्ण होंगे। तुला राशि, तुला राशि वाले व्यक्तियों के लिए आज का दिन मिला जुला रहेगा। जहां स्वास्थ्य में कुछ उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा, वहीं पर आर्थिक दृष्टि से समय अच्छा है। कोर्ट कचहरी इत्यादि के मामले में विजय लाभ प्राप्त होने के संकेत भी दिखलाई दे रहे हैं। brischik राशि, brischik राशि का स्वामी मंगल आज गोचर में अनुकूल हो जाएंगे तो आपके लिए आर्थिक लाभ उत्तम रहेगा। व्यवसाय में वृद्धि होगी, साहस पराक्रम धैर्य की वृद्धि होगी। भूमि भवन से संबंधित लाभ की प्राप्ति होने के योग भी बनेंगे। जो बहुत दिन से रुके हुए कार्य हैं वह आपके कार्य संपन्न होंगे। यात्रा आदि आपको होंगी, उससे आपको लाभ भी प्राप्त होगा। dhonu राशि, dhonu राशि का स्वामी बृहस्पति इस समय meen राशि में चल रहे हैं, तो dhonu राशि वाले व्यक्ति इस समय अत्यधिक खर्चे से आपको बचना चाहिए। भूमि भवन से संबंधित लाभ के लिए समय अनुकूल होगा। संतान सुख, जीवन साथी का सहयोग आपको पूर्ण रूप से प्राप्त होगा। भौतिक सुख सुविधा के क्षेत्र में धन की वृद्धि होगी। क्रय विक्रय करने के शुभ अवसर भी प्राप्त होंगे। makar राशि, makar राशि का स्वामी शनि makar राशि में ही विराजमान है। makar राशि वाले व्यक्तियों के लिए भी दिन अच्छा रहेगा, स्वास्थ्य अनुकूल होगा, लेकिन अधिक परिश्रम करने के पश्चात लाभ प्राप्त होने के संकेत दिखला रहे हैं। इस ऐसी स्थिति में आपको अपने कार्य में, व्यवहार में, मन में प्रसन्नता का भाव रखने की आवश्यकता है। क्रोध पर आपको नियंत्रण रखना चाहिए।
कुंभ राशि, कुंभ राशि का स्वामी शनि है। इस समय अपने सिद्धवास भाव में है। गोचर में चंद्रमा की अनुकूल स्थिति, आर्थिक दृष्टि से समय अच्छा रहेगा। परिवार इष्टजनों का सहयोग मिलेगा। कोर्ट कचहरी के मामले में विजय मिलेगी। स्वास्थ्य में अनुकूलता होगी। यात्रा आदि के भी संकेत दिखलाई दे रहे हैं। meen राशि, meen राशि का स्वामी बृहस्पति है। meen राशि में ही विराजमान है। चंद्रमा की गोचर स्थिति आपके भाग का साथ देगी। कार्य क्षेत्र में विकास देगी। मन में प्रसन्नता होगा। स्वास्थ्य की अनुकूलता बनी रहेगी। इस समय कुछ नवीन मित्रों से आपका सहयोग मिलेगा, या ये कह सकते हैं कुछ आपके नए मित्र भी बन सकते हैं। उनकी सलाह लेकर के भी कार्य करने से आपको कार्य में निश्चित रूप से सफलता प्राप्त रहेगी। ये रहा द्वादश राशियों का फल। इसी के साथ अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय गुरुदेव।